हर पेपर में 30 मार्क्स के एमसीक्यूज होते हैं।
एमसीक्यूज एक ऐसी चीज है जो आपको एग्जाम में सिर्फ पास ही नहीं करा सकती, बल्कि आपको बहुत अच्छा स्कोर करने में भी मदद यहां पर करेगी। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि इन एमसीक्यूज को लेके हमारी क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए जब हम इनकी प्रैक्टिस करते हैं, कहां से हम इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं और ये एमसीक्यूज किस तरह के होते हैं। तो चलिए आज की जो वीडियो से स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है CA inter MCQs strategy. Now strategy में जाने से पहले सबसे पहले हम ये देखेंगे कि आपके एग्जाम में जो एमसीक्यूज आएंगे उनका स्ट्रक्चर, यानी कि वो एमसीक्यूज से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीजें क्विकली हम गो थ्रू करते हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा है कि 30 marks MCQs and every subject, यानी कि हर सब्जेक्ट के अंदर 30 मार्क्स के एमसीक्यूज रहने वाले हैं। ठीक है, examination will be on case study scenario based, यानी कि वो जो एमसीक्यूज होंगे, आप ये मत सोचो कि स्ट्रेट लाइन के एमसीक्यूज आ जाएंगे, बिल्कुल बेसिक नहीं। जो एमसीक्यूज आपको आने वाले हैं वो case study scenario based MCQs होंगे। आपको एक केस स्टडी दी होगी और फिर उसके नीचे कुछ एमसीक्यूज होंगे जो उस केस स्टडी पे बेस्ड होंगे। चलिए, इसके अलावा एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। अगर आपका आंसर गलत भी हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके माइनस मार्क्स नहीं होंगे। Now case based scenario would be application oriented. Now case based scenario would be application oriented मतलब ये है कि जो केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यूज आपके सामने आने वाले हैं उनको जब आप सॉल्व करेंगे तो वहां पे आपको अपना एप्लीकेशन माइंड लगाना पड़ेगा, अपने माइंड को अप्लाई करना पड़ेगा। कहां से? जो कॉन्सेप्ट आपने पढ़े हैं उस चैप्टर के वहां से। इसके अलावा check your analytical skills. Institute of Chartered Accountants of India यहाँ पे आपकी एनालिटिकल स्किल्स चेक करना चाहता है। वो देखना चाहता है कि अगर वो आपको एक केस देता है और उस केस पे कुछ एमसीक्यूज दे रहा है तो क्या आप अपना एनालिटिकल माइंड यूज करके उसे सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो ये एक सिंपल सा स्ट्रक्चर रहेगा आपके एमसीक्यूज का, उससे रिलेटेड जो चीजें हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बता दी। अब ये जो चीजें आप सामने देख रहे हैं ये ऐसा नहीं है कि हम कहीं से भी बोल रहे हैं। ये देखिए, ये है आपके इंस्टीट्यूट का मटेरियल और उसमें यहाँ पे साफ लिखा है कि आपके जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होने वाले हैं वो कैसे होने वाले हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि question in this segment would comprise of a case scenario, जैसे कि मैंने बोला, followed by few MCQs based on the case scenario, यानी कि केस सिनेरियो पे ही बेस्ड होंगे आपके MCQs, and all case scenario based MCQ would be application oriented. इसके अलावा in order to hone the application and analytical skills of the student, तो ये सारी चीजें इंस्टीट्यूट ने अपने मटेरियल में आपको ऑलरेडी प्रोवाइड की हुई हैं। चलिए वापस आते हैं यहाँ पे। तो अब हमने ये तो समझ लिया कि भाई जो एमसीक्यूज होंगे वो कैसे होंगे। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज में, जिसमें सबसे ज्यादा आप चैलेंज फेस कर सकते हैं अगर आपने आगे की वीडियो अच्छे से नहीं देखी, और वो ये है कि एमसीक्यूज को लेकर आपकी क्या स्ट्रैटेजी होगी जब आप उसे पढ़ेंगे, जब आप उसे प्रैक्टिस करेंगे या जब आप एग्जाम में जाएंगे। तो चलिए अब बात करते हैं हम उस स्ट्रैटेजी पे। ध्यान से देखिए, सबसे पहले बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो काफ़ी टाइम से मैं आपसे बोल रहा हूँ, और वो है कॉन्सेप्ट क्लैरिटी। अगर आपने किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक में अपने कॉन्सेप्ट को नहीं क्लियर किया है तो आप खुद सोचिए, आप उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड अगर कोई एमसीक्यू आ गया तो आप उसे कैसे वहां पे अपना एनालिटिकल माइंड लगा के सॉल्व करेंगे, नहीं कर पाएंगे आप। तो ये ध्यान रखिए, जिन लोगों ने पढ़ाई स्टार्ट कर दी है और जिन्होंने अभी नहीं करी और करने वाले हैं, आपको कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से करने हैं अगर आप एमसीक्यू सॉल्व करना चाहते हैं तो। उसके बाद read the case study carefully. Now अब आपके सामने एक केस स्टडी है, आप घर पे बैठे हैं, उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है, उस केस स्टडी को बहुत ही अच्छे से पढ़ना है। इसमें थोड़ा सा टाइम लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ये बहुत बहुत ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि अगर आप केस स्टडी नहीं समझ सकते तो उसके बेस पे जो एमसीक्यूज नीचे दिए हुए हैं वो कैसे समझोगे। तो read the case study carefully. Now read the MCQs question and answer it. अब उसके बाद आपको क्या करना है, उस केस स्टडी पे बेस जो एमसीक्यू पूछा गया है उस एमसीक्यू क्वेश्चन को पढ़ो और बिना ऑप्शन को देखे उसका आंसर देना है। अब ये मुझे मालूम है बहुत मुश्किल चीज़ है, क्योंकि जनरली हम ऑप्शंस गो थ्रू कर लेते हैं, नहीं करना है। आप क्वेश्चन पढ़िए, केस स्टडी अच्छे से पढ़िए और फिर उसका आंसर दीजिए और फिर देखिए कि आपका आंसर क्या उन चारों ऑप्शन के अंदर है। अगर नहीं है then again go to the case, देखो आपने कहाँ गलती, अगर है तो आप यहाँ पे थोड़ा टाइम बचा सकते हैं। ना ये तो हो गया कि भाई कैसे करना है आपको। अच्छा, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो यहाँ पे है सेट टाइमर। जब भी आप घर पे बैठ के एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करेंगे आपको वहाँ पे टाइमर सेट करना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि एक एमसीक्यू में 10 मिनट लगा दिए, 15 मिनट, नहीं। आपके पास अगर एक एमसीक्यू, एक सिंगल एमसीक्यू है तो आपका एक मिनट से ज़्यादा वक्त नहीं लगना चाहिए। और ये एक मिनट एग्जाम में प्रैक्टिस नहीं होगी, ये एक मिनट की प्रैक्टिस घर पे होगी। तो जब भी आप एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करेंगे प्लीज़ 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 आप टाइमर ज़रूर सेट करिएगा। नाउ आपको जो न्यूमेरिकल्स है हर सब्जेक्ट के अंदर, जिन जिन सब्जेक्ट्स में न्यूमेरिकल्स है, जैसे कॉस्टिंग हो गया, इनकम टैक्स हो गया, एडवांस अकाउंटिंग हो गया, तो न्यूमेरिकल्स की अपने हाथों से प्रैक्टिस करनी है ताकि आप एक बार में सही आंसर निकाल पाए। Practice MCQs after each chapter. ऐसा नहीं है कि पूरा सिलेबस खत्म करेंगे उसके बाद ही एमसीक्यूज चालू नहीं, जैसे एक चैप्टर हुआ एमसीक्यू प्रैक्टिस, अगला चैप्टर हुआ एमसीक्यू प्रैक्टिस। तो जैसे पहले आप क्या करते थे, कॉन्सेप्ट पढ़ते थे, फिर उसके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन करते थे, अब एक स्टेप और क्या, उसके एमसीक्यूज भी करने हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपका जो काम है वो बढ़ गया है ना। उसके बाद प्रैक्टिस आईसीआई न्यू क्वेश्चन। अब सर ये क्या है, तो I think आपको इसके बारे में अगर नहीं पता तो मैं बता दूं, आईसीआई ने रिसेंटली अपने न्यू जो एमसीक्यू न्यू स्कीम के लिए एमसीक्यू क्वेश्चन वेबसाइट पे डाले। वेबसाइट में कहा, अगर आप बोर्ड ऑफ स्टडीज में जाओगे तो वहां जो स्टूडेंट पोर्टल है आपका, पोर्टल के अंदर जाइए, वहां पे आपको जो एमसीक्यूज क्वेश्चन है वहां डैशबोर्ड में विजिबल होंगे, वहां से आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। और चलिए मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूं ना। इसमें आप देख सकते हैं multiple choice question paper practice dashboard, okay. और अगर आप इसमें नीचे देखें तो ये देखिए, ये पेपर नेम है, आपके सारे पेपर्स हो गए। ये टोटल एमसीक्यूज क्वेश्चन कितने हैं, जैसे कि एडवांस अकाउंटिंग में 189 है, टैक्सेशन में 126 है। ध्यान रखिए ये धीरे धीरे अपडेट होंगे, मतलब यहाँ पे जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो इंस्टीट्यूट अपडेट करता जाएगा। यहाँ करेक्ट एमसीक्यू क्वेश्चन आपने जिनका आंसर दिया है वो करेक्ट है, रॉन्ग है, वो सारी इंफॉर्मेशन है। और ये देखिए टोटल केस सिनेरियो, तो केस सिनेरियो बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं, ओके, एमसीक्यू क्वेश्चन, वो यहाँ पे दिखेंगे। और जो केस सिनेरियो बेस्ड नहीं है, यानी कि ऐसे क्वेश्चन जिसमें तीन चार लाइनें हैं, पांच लाइनें हैं, उसके बेस पे आपसे चार ऑप्शन दे दिए गए हैं, वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। इसके अलावा ये कुछ पॉइंट्स है, एक बार क्विकली इनको देख लेते हैं। देखिए multiple choice question paper practice dashboard has been developed for the student for self assessment. आपके सेल्फ असेसमेंट के लिए खुद की असेस करो, चेक करो, टाइमर लगा के करना है, ध्यान रखना। इसके बाद It provides a user-friendly platform at BOS Knowledge Portal and ICAI BOS mobile app to students at all the levels, foundation, inter and final. Paper wise, chapter wise performance can be tracked, okay, क्योंकि paper wise, chapter wise ही आपको यहाँ पे जो MCQs वो मिल जाएंगे। Attempt MCQs based as well as case scenario based question, आपको MCQs based, case scenario based हर तरह के MCQs attempt करना है। Can select simple, medium and difficult MCQ case scenarios as per their preparation. 20 MCQs to be attempted in 20 minutes. तो देखो जैसे मैंने बोला था एक MCQ के लिए आपके पास एक मिनट है। Extra time if taken would be reflected in the performance report. अगर आपने एक्स्ट्रा टाइम लिया तो जो परफॉर्मेंस रिपोर्ट निकल के आएगी वहां पे दिख जाएगा कि भाई तुमने तो एक्स्ट्रा टाइम लिया है। New MCQs case scenarios to be uploaded from time to time will be reflected in the student dashboard. तो जैसे मैंने कहा था कि जो नए MCQs हैं टाइम टू टाइम यहाँ पे आते जाएंगे। तो आई होप आज जो भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया है आपके MCQ से रिलेटेड, ओके, चाहे वो हमारी MCQs की स्ट्रैटेजी हो, चाहे वो किस तरह के MCQs होंगे उनके बारे में हो, ये सब चीज़ें आपको अच्छे से अब यहाँ पे क्लियर हो चुकी हैं। तो बहुत अच्छे से पढ़िए, आपके MCQs बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको बहुत बहुत अच्छा स्कोर करने में मदद कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं आपको ये सजेस्ट करूं कि ये जो MCQs हैं आप और कहां से प्रैक्टिस कर सकते हैं, तो हमारा जो CA Inter 3.0 का कोर्स है जिसके फीचर्स हैं आपको पता ही है कि आपको परफेक्ट प्रैक्टिस बुक मिलती है डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस के लिए, ओके। उसके अलावा आपको हर चैप्टर के जो कॉन्सेप्ट्स हैं उसकी रिकॉर्डेड वीडियो सेशन मिलती है। इसके अलावा आपको हर चैप्टर के अंदर यहाँ पे MCQs भी प्रोवाइड किए जाएंगे।
इसके अलावा ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी ने ग्रुप टू के बच्चों के लिए MCQ बुक्स भी लॉन्च कर दी है, जिनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है।
तो CA Inter 3.0 आप वेबसाइट पे जाके इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं, या फिर आप हमारे triple eight triple eight zero four zero two number पे WhatsApp करके इसको इंक्वायरी कर सकते हैं। तो आई होप जो भी आज हमने डिस्कस किया MCQs के बारे में, खासकर जो स्ट्रैटेजी है जो प्रैक्टिस करने के लिए आपको चाहिए वो अच्छी तरह से आपसे आपको अब क्लियर हो चुकी है। So thank you and all the best.